कि तुझ कि मुझे लगता है कि बड़ा हुआ है और बड़ा हुआ है यह बाद से ही कि जब मैं इलेक्शन लड़ रही है तो इलहाबाद युनिवर्सिटी का इलेक्शन बड़ा ही मनी पावर और मुसल पावर डॉमिनेटिंग एलेक्शन होता है, वह तरीके से डियू का, अर में लड़कियों नहीं सबसे जादा मेरा सपोर्ट किया और असा नहीं है कि सफ लड़कों ने भी साथ में सपोर्ट किया लेकिन पूरा काशिविद्या पीथ में लड़किया चला रही तो और मुझे लगता है कि वह बदलाव की शुरुआत थी और आप देख सकते हैं कि उसके बाद जो है बनारस में काशिविद्या पीथ में भी एक लड़की प्रेसिडेंट हुई और इस साल अभी हमारे हैं रिसेंट्ली एलेक लड़किया पॉलिटिक्स में आ रही है और पॉलिटिक्स में आके वो सवाल कर रही है अलिगर्ड मुस्लिम उन्युवसिटी में अभी एक साल पहले एलेक्शन कंटेस्ट किया था और उनसे जब बात हुई तो उन्होंने बताया कि उनसे पहले जिस लड़की ने इलेक्श पॉलिटिक्स में जरूर लड़किया आ रही है लेकिन सिर्फ एलेक्शन कंटेस्ट करने तक उसको देखा जाना जरूरी नहीं है किस तरीके से लड़कियों की आवाज उनके सवालों की उनके अधिकारों की आवाज जिस पर वो मुवमेंट खड़ा कर रही है वहां पर कि लड़कियों ने काला जंडा दिखाया जिसमें अपूर्वा थी पूजा थी तो लड़किया अनलगातार प्रोटेस्ट भी कर रही है सवाल भी उठा रही है और स्टूटिंट उनियन के एलेक्शन में पार्टिसिपेट भी कर रही है और इससे जादा वह आंदोलनों में सक्रिय हो रही है जो हम लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव बात है कि बिल्कुल दिखे जिस तरीके से अभी रिसेंट्ली अगर आप उठा लें यूपी में तो जो है गवर्मेंट भी आ गई है बीजिपी के लेकिन इसके बाद शे मैने की गवर्मेंट के बाद जितने अभी आप देख सकते हैं कि दू में एलेक्शन हुए यूपी के बाहर हर जगे अभी वीप को मुखी खानी पड़ी है उनकी अपनी गवर्मेंट होने के बाब जूद इसमें सर्फ एक चीज कहना चाहते हूं कि देखे जिस तरीके से अभी वीप ने हिंसा की राजनीती का स अभी वीप ने हिए इस तरीके की हिंसा अभी बर्दाश्ट नहीं है और लोगों का गवर्मेंट से भी सवाल है कि आप और स्टूडेंट यूण अभी वीप से भी सवाल कर रहा है कि रोजगार के सवाल पे आपका क्या स्टेंड है तो एक दम नो कहना है और आप देख ले और मुझे लगता है कि स्टूडेंट्स ने एक अपना अपीनिन स्टाफ दे दिया है कि यह जो हिंदुस्तान है वो गांधी भागत सिंग अमबेटकर सावित्री भाई फूले के विचारों का हिंदुस्तान है वो गोट से और गोवलकर के विचारों का ना तो हिंदुस्ता और ना वो उसे बनने देंगे. और अगर आप एक common background से आते हैं, आपका कोई political godfather नहीं है, आपके कोई political scenario नहीं है, आप यह देख लिजे, ऐसा नहीं किस देश में महिलानेता नहीं हो, लेकिन क्या उन महिलानेता उने महिलाओं की politics की या उनको मेंस्ट्रीम में लाने के लिए इतना initiative लिया, यह हम लोगों के सामने एक बड़ा सवाल है, तो जरूर मुश्किल है, लेकिन मुझे लगता है कि जब आप ज़्यादा मुश्किलों को जहेल लेते हैं, तो फिर आप और पक्के हो जाते हैं उसी फ्रिड में continue करने के लिए, तो मैंने assembly election लड़ा और मुझे assembly election में बहुत सारी मुसीबतों का लड़ते रहेंगे लड़ते रहेंगे. अगर हम लोगों ने योग अदे तेनाथ को रोका तो वहीं दूसी तरफ बसे चलाने का स्टूडेंट्स के लिए काम या ऑनलाइन ओफलाइन का जो पूरा आंदूलन की पूरा स्टूडेंट जो रूरल बैक्ग्ग्राउंड से आते हैं, उनके हकों की लड़ाई लड़ने काम भी हमने किया, मैं यह मानती हूँ कि जब आप स्टूडेंट्स से अगला कदम आप यूशिटी के बाहर निकालते हैं, तो बिलकुल आपको किसी ना किसी आइडिलोजी के साथ जाना पड़ता है और मुझे लगता है कि वरतमान समय में मैं आपको मैं बताओं क्यूंकि लेफ्ट भी एक एक्स्ट्रीमिस्ट और वहां पर भी जेंडर को लेकर बहुत डिस्क्रिमिनेशन है और ABVP या BJP की पॉलिटिक्स के साथ हम लोग बहुत इतफाक नहीं करते हैं, मुझे लगता है क अगर आप समाजवादी पार्टी का इतिहास देखेंगे तो इसने बहुत सारे स्टूडेंट लीडर्स को एक प्लाटफॉर्म दिया है और आप लोग जब कहते हैं कि वो किवल परिवारवाद की राजनीती है या फिर एक जातीवाद की राजनीती है तो मैं यह कहते हूँ वहाँ से लडने का मौका दिया और अभी मैं आपको एक्जैम्पल के लिए बता दूँ कि अभी जो है नगर निकम की चुनाव होने जा रहे हैं अयोध्या में उन्होंने एक ट्रांसजेंडर को मेर का सीट पे लडने का मौका दिया है तो आपको यह देखना होगा कि हम पा आजनीती में सक्रिये नहीं होंगे तो शायद बहुत सारे सवाल शूट जाएंगे और वो सवाल कंटिन्यू हम लोग उठाते रहें उसके लिए ज़रूरी है कि पार्टी पॉलिटिक्स और अखिली श्यादव जी के साथ पॉलिटिक्स करना उनके विचारों के साथ पॉलि पॉरी है क्योंकि पॉलिटिक्स में जेंडर पॉलिटिक्स हो पाए क्योंकि जब सिर्फ परिवार से निकल कर मैला नेता हैंगी तो शायद जेंडर पॉलिटिक्स नहीं हो पाएगी तो जेंडर पॉलिटिक्स हो पाए इसले वे में अक्टिविस्स को पॉलिटिकल पार्ट